आप सब लोगों को हमारे यूट्यूब चनल की और एक ने नॉलिजिबुल भीडियो में स्वागत है इस वीडियो में हम रामायन जी के लेके आये हैं जिसमें हम आज रामायन के मुख्य चरीत्र राबन के सम्मदित 35 अथी महत्वपूर्ण प्रश्ण और उत्तर के बारे में जानेंगे जो आपके आने वाले सभी कॉम्प्रेडि परिक्षा के लिए महत्वपूर्ण हो सकता है तो चलो ये वीडियो सुरू करते हैं वीडियो सुरू करने से पहले आपसिक अनुरोधे की हो सके तो ये वीडियो पर सुरू से लेकि अन तक देख लीजिए आप बहुत कुछ जान जाओगे ये रहा पहला सवाल राबन कीस यूग का एक प्रमुक राजा था अगर आप लोग जानते हो तो कॉमेंट सेक्शन में लिख सकते हो इसका उतर है त्रेता यूग जिनको हम त्रेतोया यूग के नाम से भी जानते हैं तो राबन त्रेता यूग का एक प्रमुक राजा था जैसे आप लोग जानते हो कि रामायन त्रेत्या युग में हुआ था गिरहा दूसर सवाल रामायन में राबन कीस नगरी का राजा था इसका उतर है लंका नगरी तो रामायन में राबन लंका नगरी का राजा था ये रहा अगला सबाल लंका नगरी के राजा राबन को किस नाम से जाना जाता था इसका उत्तर है दशानन क्योंकि उनका दस आनन यानि दस सिर्था इसलिए राबन को दसानन के नाम से जाना जाता था ये रहा अगला सवाल रामायन में राबन कीस भगवान का परमभक्त था इसका उतर है भगवान सीब तो रामायन में राबन भगवान सीब जी का परमभक्त था ये रहा अगला सवाल रामायन में राबन कीस बाद्य यंत्र का आबिस्कार किया था इसका उतर है बीना तो रामायन में राबन को संगीत में बहुत ज्यादा रूची था इसलिए राबन बीना बादी यंत्र का आभिस्कार क्या था ये रहा अगला सवाल राबन जाती में क्या था इसका उतर है ब्रामहन तो राबन जाती में एक ब्रामहन था ये रहा अगला सबाल राबन कीस रूसी का पोत्र था इसका उत्तर है पुलस्त्य तो राबन पुलस्त्य रूसी का पोत्र था ये रहा अगला सबाल राबन के पिता का नाम क्या था इसका उत्तर है बिस्रवा तो याप कन्फ्यूस कभी मत होना कि राबन के पिता का नाम था बिस्रवा और बिस्रवा के पिता का नाम था पुलस्त्य इसलिए राबन को पुलस्त्य का पोत्र और बिस्रवा के पुत्र के नाम से जाना जाता है गिरहा अगला सवाल राबन के माता का नाम क्या था? इसका उतर है कईकेशी तो ये तीनों आप याद रखलो कि राबन के पिता का नाम था विश्रवा, राबन के माता का नाम था कईकेशी और राबन पुलस्ते रूसी का पूत्र था ये रहा अगला सवाल राबन से पहले लंका नगरी के राजा कौन थे? इसका उतर है कुबेर, तो राबन से पहले लंका के राजा कुबेर थे? ये रहा अगला सवाल राबन को कितने सास्त्र और कितने बेद का गुरु माना जाता है? इसका उतरहे छे सास्त्र और चार बेद क्योंकि राबन छे सास्त्र और चार बेद को पढ़ लिया था इसलिए उनको इन सभी का गुरु माना जाता है ये रहा अगला सवाल राबन के राज्य लंका को और किस नाम से जाना जाता था इसका उतर है सोने का नगरी क्योंकि राबन ने लंका को पुरा सोने से सज्जित किया था इसलिए राबन के राज्य लंका नगरी को सोने का नगरी के नाम से भी जाना जाता है गिरहा अगला सबाल पद्मपुराण अनुसार कीज ब्यक्ति दूसरे जन में राबन के रूप में जन्म लिये थे इसका उतर है हिरनाख्यो नामक ब्यक्ति तो पद्मपुराणा अनुसार हिरनाख्यो ब्यक्ति दूसरे जन में राबन के रूप में जन्म लिये थे गिरहा अगला सवाल राबन की पत्नी का नाम क्या था? इसका उतर है मंदोदरी तो राबन की पत्नी का नाम है मंदोदरी गिरहा अगला सवाल राबन की इस बिद्या में सबसे निपुन था? इसका उत्तर हे तंत्रविद्या तो राबन तंत्रविद्या में सबसे निपण था ये रहा अगला सवाल राबन कीस ग्रंथ का रचना किया था इसका उत्तर हे राबन सहिता तो राबन सहिता को खुद राबन जी ने रचना किया था ये रहा अगला सवाल रामायन में राबन कीस माता को अपहरण करके लंका ले आया था इसका उतर है माता सिता तो रामायन में राबन माता सिता को अपहरण करके लंका ले आया था ये रहा अगला सवाल रामायन में राबन का मृत्यू कीस ब्यक्ति के द्वारा हुआ था ये रहा अगला सवाल, राबन मनने के बाद किस व्यक्ति को लंका का राज्या बनाया गया था? इसका उतर है बिभीशन, जो कि राबन का एक भाई था, तो याप याद रख लो कि राबन के पहले लंका नगरी के राजा थे कुबेरो, और राबन मनने के बाद लंका नगरी के राजा थे बिभीशन, ये रहा अगला सवाल, राबन के कितने भाई और बहन थे? इसका उत्तर है दो भाई और एक बेहन तो राबन के कुल दो भाई और एक बेहन थी ये रहा अगला सवाल राबन के दो भाई का नाम क्या था इसका उत्तर है बिभीशन और कुम्भकन्न तो राबन के दो भाई का नाम था बिभीशन और कुम्भकन्न आप लोगों ने तो जान लिया कि राबन के दो भाई का नाम और ये रहा अगला सबाल जिसमें आपको बताना है कि राबन की बेहन का नाम क्या था इसका उत्र है शुपनखा तो राबन के बेहन का नाम था शुपनखा जिनका नाक और कान छेदन किये थे प्रभू स्री लक्ष्मनजी ने गिरह अगला सबाल राबन की दूसरे पत्नी का नाम क्या है? इसका उत्र है धन्यमालिनी तो या प्याद रखलो कि राबन के दो पत्नी थे जिनमें एक का नाम है मंदोदरी और दूसरे पत्नी का नाम है धन्यमालिनी गिरह अगला सबाल राबन की पत्नी मंदोदरी को किस नाम से जाना जाता था? इसका उत्तर है चीरकुमारी तो रावन के पत्नी मंदोदरी को चीरकुमारी के नाम से जाना जाता था ये रहा अगला सबाल रावन और मंदोदरी के कितने संतान थे इसका उत्तर है तीन तो रावन और मंदोदरी के कुल तीन संतान थे ये रहा अगला स्वाल राबन और मंददरी के संतान का नाम क्या था? इसका उत्तर है अतीकाय, अक्षर कुमार और मेघनाद तो राबन और मंददरी के तीन संतान का नाम है ये रहा अगला स्वाल राबन की पुत्र मेघनाद को किस नाम से जाना जाता है? इसका उत्तर है इंद्रजीत तो राबन के पुत्र मेगनाद को इंद्रजीत के नाम से जाना जाता है इंद्रजीत क्योंकि वो इंद्र के उपर जीत लिया था इसलिए मेगनाद को इंद्रजीत के नाम से जाना जाता है गिरहा अगला सबाल राबन माता सिता को अपहरण करने समय कीस पक्षी को मार गिराया था इसका उतर है जटायू तो राबन माता सिता को अपहरण करने समय जटायू पक्षी को मार गिराया था ये रहा अगला सबाल राबन ने कीस ब्यक्ति को स्वर्न नहीरन के रूप में राम के पास भेजा था इसका उतर है मारिचर तो राबन ने मारिचर को स्वर्न नहीरन के रूप में भगबान स्री राम जी के पास भेजा था गिरहा अगला सवाल राबन के कहने पर कीस बानर के पूंच में अगनी लगाया गया था इसका उतर है हनुमान तो राबन के कहने पर हनुमान जी के उपर हनुमान जी के पूंच में अगनी लगाया गया था गिरहा अगला सबाल राबन माता सिता को अपहरण करके कहां पर रखा था इसका उतर है अशोकोबाटिका तो राबन माता सिता को अपहरण करके अशोकोबाटिका में रखा था गिरहा अगला सबाल राबन दिन रात कीस भगवान का आराधना करता था इसका उतर है भगवान सीब आप लोग तो जानते हो कि राबन भगवान सीब जी का एक परमभक्त था इसलिए राबन दिन रात भगवान सीब जी का आराधना करता था गे रहा अगला सबाल भारत में हर साल राबन दहन किस दिन मनाया जाता है इसका उत्तर है बिजया दस्मी तो भारत में हर साल राबन दहन बिजया दस्मी के दिन मनाया जाता है ये रहा अगला सवाल भारत में प्रसिध लंका का मिनार कौन से राज्य में है इसका उत्तर है उत्तरप्रदेश तो भारत में प्रशीध लंका का मिनार उत्तरप्रदेश राज्य में है ये रहा अगला सवाल और आखरी सवाल इस भीडियो का राबन का प्रशीध दशानन मंदिर भारत के की स्राज्य में है इसका उत्तर है उत्तरप्रदेश राज्य के कांदपूर सहर में तो राबन का प्रशीधा दसानन मंदिर भारत के उत्तरप्रदेश राज्य में है आप लोगों को ये भीडियो केसा लगा और आप ये 35 सबाल में से कितने का सही जबाब दिये थे आमें comment section में जरूर बताना और हो सके तो वीडियो को share कर दीजिए ताकि भारत के सब बच्चे इस आधुनिक जुग में रामायन के बारे में थोड़ा जान सके और चनल को subscribe कर लिजिए एसे ही ज्यान पाने के लिए वीडियो देखने के लिए धन्योबाद